नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। नगर निकाय चुनाव के पहले चरण के मतदान को लेकर आज थम जाएगा चुनाव प्रचार का शोर। Bihar Board ने मैट्रिक का मॉडल प्रश्न पत्र किया जारी। बिहार में मार्च 2023 तक एक दशमलव बीस लाख शिक्षकों की नियुक्ति। धान खरीद की तिथि विस्तारित करने पर सरकार करेगी विचार। इंजरी के बाद पहला टेस्ट खेल रहे कुलदीप यादव ने बताया अपनी सफलता का राज। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। प्राथमिक स्कूलों के हेडमास्टरों की नियुक्ति के लिए high court ने शिक्षा विभाग को दिया निर्देश। high court के जस्टिस पीवी वैजंत्री की खंडपीठ के द्वारा अब्दुल बाकी अंसारी की रीट याचिका को निष्पादित करते हुए यह फैसला लिया गया है कि बिहार राज्य के प्राथमिक स्कूलों के हेडमास्टरों की नियुक्ति एवं अन्य शर्तों को निर्धारित करने वाली नई नियमावली को निष्प्रभावी बता दिया गया है और साथ ही उसे नियमावली प्रारूप माना है। इसके अलावा high court के द्वारा यह शिक्षा विभाग को निर्देश भी दिया गया है। दिए गए निर्देश के अनुसार शिक्षा विभाग 18 अगस्त 2021 को जारी की गई बिहार राज्यकृत प्रारंभिक स्कूल हेडमास्टर उसकी नियमावली को प्रारूप के तौर पर कमी प्रकाशित करेगी और साथ ही अगले आने वाले दो महीने तक उस नियमावली पर अच्छे से विचार विमर्श कर उस कानून या अंतिम नियमावली तैयार कर अधिसूचित करेगी। बिहार में मार्च 2023 तक एक दशमलव बीस लाख शिक्षकों की नियुक्ति। बिहार में सातवें चरण की नियुक्ति को लेकर लगातार मांग की जा रही है। ऐसे में शिक्षा विभाग के द्वारा शीतकालीन सत्र के बाद बिहार के करीब 9000 प्लस टू स्कूलों, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में एक दशमलव बीस लाख से अधिक शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर पूरी तैयारी कर ली गई है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार इसके लिए एक कैबिनेट की बैठक आयोजित की जाएगी, जिसमें नई नियमावली पर मुहर लगाने की संभावना जताई जा रही है। इसके साथ ही इन शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर विभाग की ओर से विज्ञापन दिसंबर तक जारी किया जा सकता है। वहीं शिक्षकों की नियुक्ति मार्च तक किए जाने की संभावना है। छपरा जहरीली शराब कांड को लेकर राज्यपाल से मिलेगा बीजेपी शिष्टमंडल। बिहार के छपरा जिले में जहरीली शराब से मरने वालों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। बता दें कि अब तक कुल तिरपन लोगों की मौत जहरीली शराब से हो चुकी है, तो इसके साथ ही कई लोग अस्पताल में गंभीर हालत में भर्ती हैं। वहीं इस मामले को लेकर अब तक पुलिस अधिकारियों के द्वारा जांच पड़ताल कर एक सौ तिरपन धंधेबाजों की गिरफ्तारी की गई है। इसी शराब कांड को लेकर आज बीजेपी शिष्टमंडल राज्यपाल से मुलाकात करेगी और उनसे बिहार राज्य में राष्ट्रपति शासन की मांग करेगी। इसके साथ ही इस मामले को लेकर बिहार के उप मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री का कहना है कि पिछले चार सालों में बिहार से ज्यादा गुजरात में मौतें हुई हैं। वहीं नीतीश कुमार का कहना है कि शराब पीने वालों से ज्यादा शराब व्यवसायियों की गिरफ्तारी जरूरी है। नगर निकाय चुनाव के पहले चरण के मतदान को लेकर आज थम जाएगा चुनाव प्रचार का शोर। नगर निकाय चुनाव के पहले चरण को लेकर बिहार की राजधानी पटना जिले समेत राज्य के कुल एक नगर पालिकाओं में 18 दिसंबर को मतदान होना है। इसे लेकर चुनाव प्रचार का कार्यक्रम 16 दिसंबर यानी कि आज शाम 5 बजे से थम जाएगा। वहीं अगर 18 दिसंबर को होने वाले मतदान के समय की बात करें तो इसकी शुरुआत सुबह 7 बजे से होगी, जो कि शाम 5 बजे तक चलेगी। वहीं पहले चरण के मतदान को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा पूरी तैयारियां कर ली गई है। इसके साथ ही जिस दिन जिस शहर निकायों में मतदान की प्रक्रिया होगी उस दिन वहां के सरकारी कर्मियों को अवकाश दिया जाएगा। Bhagalpur की Pihu ने 50 लाख जीतने के लिए लिया बड़ा रिस्क। Bhagalpur के चुनिहारी टोला के गौतम शर्मा की पुत्री प्राप्ति शर्मा उर्फ Pihu को कौन बनेगा करोड़पति जूनियर सीजन 14 के लिए चयनित किया गया था। वहीं बीते दिन गुरुवार को सोनी एंटरटेनमेंट पर Pihu का टेलीकास्ट पूरा हो गया है। दूसरे दिन 14 सवालों का जवाब देकर 50 लाख जीतकर 75 लाख जीतने के करीब पहुंची, लेकिन 15वें सवाल का गलत जवाब होने से प्राप्ति को फिर 3.20 लाख रुपए से संतोष करना पड़ा। हालांकि प्राप्ति शर्मा की हाजिर जवाबी और रिस्क लेने की प्रवृत्ति की लोक सराहना की। इतना ही नहीं, महानायक अमिताभ बच्चन को कहना पड़ा कि अब तक 75 लाख तक कोई जूनियर नहीं पहुंच पाया था। धान खरीद की तिथि विस्तारित करने पर सरकार करेगी विचार। खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण मंत्री लेसी सिंह के द्वारा बीते दिन गुरुवार को बिहार विधानसभा में जानकारी देते हुए यह कहा गया कि राज्य सरकार के द्वारा आवश्यकता अनुसार धान अधिप्राप्ति की मार्च तक तय तिथि में परिवर्तन पर विचार विमर्श किया जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि राज्य के हर जिले से रोजाना धान खरीद की रिपोर्ट ली जा रही है। वहीं इस रिपोर्ट के अनुसार 13 दिसंबर तक धान की खरीद राज्य में चार लाख अड़तालीस हजार छह सौ आठ मीट्रिक टन की की जा चुकी है, जबकि अगर पिछले साल की बात की जाए तो पिछले साल इस समय तक धान की खरीद तीन लाख उन्यासी हजार नौ सौ छियासी मीट्रिक टन की गई थी। Bihar Saras Mela 2022 में रंग बिरंगे उत्पादों से सजा Gandhi Maidan. बीते दिन ग्रामीण कार्य विकास मंत्री श्रवण कुमार के द्वारा Bihar की राजधानी पटना के Gandhi Maidan में 15 दिवसीय लगने वाले Bihar Saras Mela का धूमधाम से उद्घाटन किया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिन से शुरू हुआ यह मेला 29 दिसंबर तक रहेगा। इस मेले में विभिन्न राज्य के विभिन्न कारोबारी अपने अलग अलग सामानों के साथ नजर आए, जिनमें हस्तशिल्प, पारंपरिक भोजन, सिक्की कला के उत्पाद, जूट से बने सामान समेत कुल 400 स्टॉल्स लगाए गए हैं। बता दें कि यह मेला Bihar ग्रामीण जीविकोपार्जन प्रोत्साहन समिति, ग्रामीण विकास विभाग के द्वारा ग्रामीण उद्यमिता एवं स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए आयोजित किया जाता है। Muzaffarpur में 1.5 करोड़ का 525 कार्टन शराब जब्त। Bihar में शराबबंदी लागू है। ऐसे में Bihar के Muzaffarpur जिले में एक ट्रक के तहखाने से 525 कार्टन शराब बरामद किए गए हैं, जिसकी कीमत करीब 1.5 करोड़ की बताई जा रही है। जानकारी के लिए बता दें कि शराब से भरे ट्रक को हरियाणा से समस्तीपुर ले जाया जा रहा था। इन सभी शराब की बोतलों को पुलिस के द्वारा घेराबंदी कर जब्त कर लिया गया है और साथ ही ट्रक चालक को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। हालांकि थानाध्यक्ष के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस मामले को लेकर सिंडिकेट में यूपी के अमर सिंह व Muzaffarpur के ऋतिकेश सिंह व समस्तीपुर के गिरिधारी कुमार के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कर ली गई है। Bihar Board ने मैट्रिक का मॉडल प्रश्न पत्र किया जारी। बीते दिन गुरुवार को बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा 2023 में होने वाले मैट्रिक परीक्षा को लेकर मॉडल प्रश्न पत्र जारी कर दिया गया है। अब वे सभी स्टूडेंट्स जो मैट्रिक परीक्षा देने वाले हैं वे सभी विषयों का मॉडल प्रश्न पत्र व मॉडल सेट डाउनलोड कर सकते हैं। जारी किए गए मॉडल पेपर से यह साफ हो गया है कि 2023 के वार्षिक परीक्षा में सभी खंडों से दोगुने प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं मैट्रिक में विज्ञान विषय और संस्कृत विषय का प्रश्न पत्र 35 पन्नों और 21 पन्नों का होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2023 की परीक्षा 14 से 22 फरवरी तक चलेगी। JEE Main 2023 के लिए आवेदन शुरू। बीते दिन गुरुवार की शाम नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा JEE Mains 2023 के लिए आईआईटी, एनआईटी के साथ ट्रिपल IT समेत शीर्ष संस्थानों के बीटेक में एडमिशन के लिए तिथि जारी कर दी गई है। बता दें कि इसके लिए आवेदन की प्रक्रिया बीते दिन गुरुवार की रात 9 बजे से शुरू कर दी गई है। वहीं इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 12 जनवरी 2023 रात 9 बजे तक निर्धारित की गई है। इसके साथ ही आवेदन शुल्क 12 जनवरी रात 11:50 तक जमा कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसके लिए बिहार में परीक्षा की तारीख 24, 25, 27, 28, 29, 30 और 31 जनवरी को ऑनलाइन रूप से आयोजित की जाएगी। हालांकि अब तक परीक्षा के सेंटर की घोषणा नहीं की गई है। CM Nitish Kumar ने अपने विधायकों को किया आश्वस्त। बीते दिन गुरुवार की देर शाम को JDU विधायक दल की बैठक में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने विधायकों को आश्वस्त कर दिया है कि JDU और राजद का कोई विलय नहीं होगा। उन्होंने कहा कि JDU किसी भी दल से कमजोर नहीं है, बल्कि हमारी अलग पहचान है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कुछ दिनों से ऐसी चर्चा थी कि राजद और JDU एक साथ विलय होकर दोनों दल एक साथ लोकसभा का चुनाव भी लड़ेंगे। इसके साथ ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि अब 2024 के आम चुनाव के लिए हमारी बस यही कोशिश होगी कि सभी विपक्षी दलों को एक साथ एक ही प्लेटफॉर्म पर लाया जा सके। लॉबी में भिड़े दो विधायकों के बीच हुई कहासुनी। बिहार विधानसभा सत्र में आज दो विधायक आपस में भिड़ गए। मिली जानकारी के अनुसार भिड़ने की वजह लॉबी में बैठने को बताई जा रही है। इसके लिए दोनों विधायकों के बीच कहासुनी भी होने लगी। हालांकि मौके पर मौजूद नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा ने दोनों विधायकों को समझाकर मामले को शांत कराया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जब भाजपा विधायक कुमार शैलेंद्र के द्वारा लॉबी में बैठने को लेकर आपत्ति जताई गई और कहा गया कि सत्ता पक्ष की लॉबी में जाकर बैठिए, जिसके बाद इसी को लेकर माले विधायक सत्यदेव राम और बीजेपी विधायक कुमार शैलेंद्र के बीच कहासुनी की शुरुआत हो गई।
अवैध शराब को लेकर बिहार के वित्त मंत्री का बड़ा बयान। बिहार में इन दिनों अवैध शराब को लेकर शोर थमने का नाम नहीं ले रहा है। वहीं बिहार सरकार के वित्त मंत्री विजय चौधरी ने अवैध शराब को लेकर बीजेपी को कटघरे में खड़ा कर उन पर जमकर हमला किया। बता दें कि विजय चौधरी ने बिना किसी बीजेपी नेताओं का नाम लिए हुए कहा कि बिहार में यूपी और हरियाणा से सबसे ज्यादा अवैध तरीके से शराब आ रही है। इनकी पार्टी के लोग ही बिहार में अवैध शराब की तस्करी करवा रहे हैं। वहीं शराब से मरने वाले लोगों की संख्या भी सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश और हरियाणा से है। फिर इन राज्यों के मुख्यमंत्री से जाकर इस्तीफा क्यों नहीं मांगा जाता। इंजरी के बाद पहला टेस्ट खेल रहे कुलदीप यादव ने बताया अपनी सफलता का राज। इंजरी के बाद पहला टेस्ट मैच खेल रहे भारतीय टीम के स्पिन गेंदबाज कुलदीप यादव ने अपनी शानदार गेंदबाजी से बांग्लादेश की टीम को भारतीय टीम के सामने टिकने नहीं दिया। वहीं इस मैच के खत्म होने के बाद कुलदीप यादव ने अपनी शानदार गेंदबाजी को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी और अपनी सफलता का राज बताया। उन्होंने कहा कि मैं शुरुआत में नर्वस था, लेकिन मैं भाग्यशाली था कि मुझे पहले ही ओवर में विकेट मिल गया। कुछ ओवर बाद मैंने अपने पेस में बदलाव किया और दोनों तरफ से गेंदबाजी की। मुझे विकेट से काफी मदद मिल रही थी। इंजरी के दौरान मैंने अपने रिदम और पेस पर काम किया। अब मैं थोड़ा तेज डालने की कोशिश करता हूं, जिसने मुझे मदद मिली है। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। Muzaffarpur में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। Bhagalpur में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, मृत्युंजय कुमार कुमुद, अमर आजाद, अनवर करीम खान, कुलदीप कुमार, नन्नू गोलू कुमार, लाल बाबू, कविता कुमारी, जुबैर आलम, रविशंकर, मोहम्मद नौशद राजा, राजेश यादव, भान प्रकाश मौर्य। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार बिहार का सबसे प्रसिद्ध मेला कौन सा है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।